आज हम exercise 8.3 आगे continue करेंगे इस नहीं हमने question number 5 तक कर लिया था question number 6 जो है जो ही sales of washing machine for 13,500 रुपीज याने sell है तो इस selling price SP होगी 13,500 रुपेज and she loses 20% in the bargain याने इस सोदे में उसको 20% का नुखसान होता है याने loss percent दिया हुआ है 20% तो what was the price at which she bought it तो bought it याने बहुत वाला price से cost price होता है तो उनको CP निकालना है आपको 8.3 के introduction पार्ट में मैंने CP SP ये सारे formula जो बताये थे उसमें आपको introduction पार्ट में सारे formula लिखाये थे वो formula आपको लगन करना है CP का formula होता है जब loss और SP दिया हो तो 100 upon 100 minus loss percent into SP यहाँ पे अगर loss है तो minus loss होता है और profit हो तो plus profit percent होता है तो यहाँ पे 100 upon 100 minus loss है 20% तो 20 लिखेंगे into SP 13500 है अब इसको जब हम minus करेंगे तो यह 80 आएगा तो 100 upon 80 into 13500 कट करेंगे 2 4 जा 8 2 5 जा 10 10 0 से 10 0 कर जाएगा अब 4 से इसको काटेंगे 4 3 जा 12 एक बज़गे 15 हो गया अपस 4 3 जा 12 तीन बज़गे 30 हो गया 4 7 जा 28 2 बज़गे 20 हो गया 4 5 जा 20 35 आएगा जो कि इसका CP होगा यह नॉर्मल सा फॉर्मूला मैंने अल्रडी आपको लिखाया हुआ है पहले फॉर्मूला याद कर लीजे और फिर उसकी इससाफ से जो चीज़े दी हुई है वो लिखने के बाद आपको इसका आंसर आसानी से आप निकाल सकते हैं na question number 7 choque contains calcium carbon and oxygen in the ratio 10 is 2 3 to 12 find the percentage of carbon in the chop independence दो पार्ट है WAS our second is taxBB का इसमें calcium carbon और oxygen का बस requirements रिखूश दिया वह वह 10 इस्तू 3 इस्तू 12 दिया हुआ है और आपको इस carbon का percentage पूचह है तो percentage निकालने के पहले हम total करेंगे some-off ratios करेंगे यह सर्म of ratios करने पर 10 plus 3 plus 12 करेंगे तो 25 आएगा अब ratio निकालने के लिए 3 upon 25 इसका fraction बनेगा carbon 3 part है और total कितना part है 25 तो 3 upon 25 हो गया और percentage निकालने के लिए in 200% करेंगे तो इसका percentage of carbon in chalk percentage of carbon in chalk क्या होगा 3 by 25 क्योंकि carbon का ratio 3 था total 25 था तो 3 by 25 into 100% करेंगे 25 बन जा 25 फूर्जा होता है तो 4 फूर्जा 12% carbon का percentage आएगा यह percentage carbon का है यह आपको ध्यान रतना है यह आपको next question में यूज़ होगा if in a chalk in a stick of chalk carbon is 3 gram यह percentage के साब से 12 gram है लेकिन अगर इसका actual measure देखें तो यह 3 gram है अगर उसका actual measure जो है वो 3 gram है तो what is the weight of the chalk stick अगर carbon 12% है या फिर 3 gram है तो weight of chalk stick क्या होगा वो आपको बताना है तो माना कि हमको weight of chalk stick पता नहीं है तो let the weight of chalk stick be x अब यह x क्या है chalk stick का weight है वो पूरे weight में से 12% carbon है जो कि 3 gram के बराबर है तो हम क्या लिखेंगे 12% of x इस पूरे chalk stick का 12% किसके बराबर है 3 gram के तो इसका equation यह बनेगा 12% of chalk stick याने 12% of x equals to 3 gram यह 12 by 100 हो जाएगा percentage की जगा नीचे 100 आएगा off की जगा multiply x equals to 3 gram 3 हो जाएगा 12 x by 100 equals to 3 तो 12 x अब यह 300 जो है में तेजल जाएगा तो multiply होगा तो 3 x 200 हो जाएगा और यह 12 next step में नीचे आएगा क्योंकि यह multiply में है जब हम कातेंगे तो यह 3 से कातेंगे तो 3 बन जा 300 और 3 4 जा 12 फिर 4 से कातेंगे तो 4 बन जा 4 25 जा तो 25 gram जो है total weight of the chalk stick हो जाएगा तो the weight of chalk stick क्या हो गया 25 gram ने लिख दिया weight therefore weight of chalk stick is 25 gram यह दोनों को relate करके आपको निकालना था यह question का answer next question number 8 Amina buys a book for rupees 275 याने buy किया है याने यह cost price होगी 275 and sells it at a loss of 15% और बीचती कितना है loss पे 15% loss पे तो how much does this sell it for याने SP निकालना है याने आपको CP दिया है loss percent दिया है तो SP का formula भी मैंने introduction part में लिखवाया था वो देख लिजिए तो जब loss हो रहा हो तो SP का formula होता है SP equals to 100 minus loss percent upon 100 into CP तो loss हो रहा है 15% तो 100 minus 15 upon 100 और CP है 275 इसको जब minus करेंगे 35 by 100 into 275 इसको 5 से cut करेंगे 5 to 10 और 0 5 5 25 दो बज गया तो वापस 25 हो गया तो 5 5 25 फिर 5 से करेंगे तो 5 4 जा और 5 11 जा तो अब 85 into 11 by 4 करेंगे तो 9 35 by 4 आएगा और इसको जब डिवाइड करेंगे तो 230 रूपी 75 पैसे इसका आंसर आएगा यहां पर पॉइंट है 233 रूपी 75 पैसे इसका आंसर है कोशन नमबर 8 का इसमें फॉर्मूला लआ के आपको करना था कोशन नमबर 9 है find the amount to be paid at the end of 3 years in each case अलग-अलग कैसे दिये हैं दो आपको इसका आपको amount निकालना है तो amount का formula होता है principal plus interest वो मैं आपको introduction पार्ट में बता चुती हूं तो पहले interest निकलेगा और फिर amount निकलेगा तो कोशन की यह साबसे principal amount है rupees 12,000 12% per annum इसका पी यह का मतलब है per annum याने yearly पर annum जो rate है वो per annum होता है yearly होता है वो 12% है और time जो दिया है T वो 3 years दिया है तो यह P हो गया यह R हो गया यह T हो गया तो simple interest निकालने का formula होता है PRT upon 100 PRT upon 100 में हम P, R और T की value रखेंगे 1200 into 12 into 3 by 100 दो 0 से 2 0 कर जाएंगे 12 into 12 144 144 into 3 432 answer आएगए अब यह 432 हमारे पस interest आए और हमको क्या निकालना है amount तो amount निकालने के लिए हम principal plus interest यह formula लगाएंगे तो principal 1200 था और हमारा interest 432 आया दोनों को जब add करेंगे तो 1632 यानि 1632 इसका amount हो गया यह question number 1 था यह था question number 2 में principal amount is 7500 rate of interest is 5% और time वही जो question में 3 साल बात का पुछा है तो 3 years ही रहेगा तो हम उसी procedure से PRT upon 100 करके जब solve करेंगे P और R और T की value रखे तो 1125 इसका interest आएगा और interest आ गया है तो amount निकालने के लिए principal plus interest करेंगे तो 8625 इसका answer आएगा तो यह हो गया आपका question number B दोनों ही same थे दोनों में same चीज थी वह हमने किया question number 10 what rates gave rupees 280 as interest on a sum of rupees 56,000 in 2 years याने rate आपको दिया नहीं यह what rate मतलब rate आपको दियानी है याने R आपको निकालना है यह चीज आपको धियान रखनी है और rupees 280 as interest याने I जो है 280 है sum याने principal principal को sum भी बोलते हैं मैंने introduction part में लिखवाया है sum means 56,000 इसका principal amount हो गया और time जो है वो 2 years हो गया याने यह interest हो गया I, यह P, यह T और R आपको निकालना है तो R निकालने का मैंने formula आपको बताया है rate of interest निकालने का formula होता है 100 into I upon P into T तो 100 into I हमारा था 280, P था 56,000 और T था 2 years, एक 0 से 1 0 यह कटा और 2 0 से 2 0 यह कट गया तो 28 बंजा और 28 तूजा 56 तो उपर 1 बचा और नीचे 2 तूजा 4 तो 1 by 4 को जब हम divide करेंगे 0.625% इसका R हमेशा percentage में होता है इसलिए इसका unit हम percentage लिखेंगे अगर इसकी जगा T पूछा होता तो T का हमाशा answer years में आता लेकिन R पूछा इसलिए percentage में 0.25% होगा next question number 11 if Mina gives an interest of rupees 45 याने interest क्या हो गया 45 for one year याने time हो गया one year 9% rate हो गया और sum निकालना याने principal amount आपको पता नहीं है तो यह interest दिया है time दिया है rate दिया है principal आपको निकालने को बोला गया है तो principal के लिए क्लिए formula होता है से यह उसी तरह से होता है जिसे उपर हमने किया था आर निकालना था तो P T इदर आगया अब P निकालना है तो R T नीचे आजाएगा जो बचेगा P R T में से वो नीचे आजाएगा ओपर 100 into I रहेगा तो P equals to 100 into I upon R into T तो 100 into 45 interest 9 into 1 9 5s are 45 to 100 into 5 करेंगे तो 500 rupees इसका answer आएगा तो question number 11 था यह आपका जो lesson है वो पूरा complete होता है 8 lesson जो है वो पूरा इसमें complete होता है इसके जो introduction part में exercise 8.3 में मैंने formula बताया थे वो आपको learn करना है ताकि आपका यह exercise अच्छे से हो जाए तो यह इसके बाद हम आपका lesson number 9 स्टार्ट करेंगे इतना काम करके मुझे भीजिए क्योंकि chapter खत्म हो गया है Thank you